आप पर अनुग्रह और शांति हो। आइए हम परमेश्वर के वचनों को पढ़ेंगे और मनन करेंगे। मत्ती रचित सुसमाचार उसका सत्ताईसवां अध्याय और 51 से लेकर 66 तक हम पढ़ेंगे। और देखो, मंदिर का पर्दा ऊपर से नीचे तक फट कर दो टुकड़े हो गया और धरती डोल गई और चट्टानें तड़क कर गई और कब्र खुल गई और सोए हुए पवित्र लोगों की बहुत से लोथें जी उठी। और उसके जी उठने के बाद वे कब्रों में से निकलकर पवित्र नगर में गए और बहुतों को दिखाई दिए। तब सूबेदार और जो उसके साथ यीशु का पहरा दे रहे थे भुईंडोल और जो कुछ हुआ था देखकर अत्यंत डर गए और कहा, सचमुच यह परमेश्वर का पुत्र था। वहाँ बहुत सी स्त्रियां जो गलील से यीशु की सेवा करती हुई उसके साथ आई थी, दूर से देख रही थी। उनमें मरियम मगदलीनी और याकूब और योसेस की माता मरियम और जब्दी के पुत्रों की माता थी। जब सांझ हुई तो यूसुफ नाम अरिमतियाह का एक धनी मनुष्य जो आप ही यीशु का चेला था आया। उसने पीलातुस के पास जाकर यीशु की लोथ मांगी। इस पर पीलातुस ने दे देने की आज्ञा दी। यूसुफ ने लोथ को लेकर उसे उज्ज्वल चादर में लपेटा और उसे अपनी नई कब्र में रखा जो उसने चट्टान में खुदवाई थी, और कब्र के द्वार पर बड़ा पत्थर लुढ़काया कर चला गया। और मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम वहाँ कब्र के सामने बैठी थी। दूसरे दिन जो तैयारी के दिन के बाद का दिन था, महायाजकों और फरीसियों ने पीलातुस के पास इकट्ठे होकर कहा, हे महाराज, हमें स्मरण है कि उस भरमाने वाले ने अपनी जीते जी कहा था कि मैं 3 दिन के बाद जी उठूंगा। सो आज्ञा दे कि तीसरे दिन तक कब्र की रखवाली की जाए, ऐसा ना हो कि उसके चेले आकर उसे चुरा ले जाए और लोगों से कहने लगे कि वह मरे हुए से जी उठा है। तब पिछला धोखा पहले धोखे से भी बुरा होगा। पिलातुस ने उसे कहा, तुम्हारे पास पहरुआ तो है, जाओ अपनी समझ के अनुसार रखवाली करो। सो वे पहरुओं को साथ लेकर गए और पत्थर पर मुहर लगाकर कब्र की रखवाली की। तो ये परमेश्वर के वचन है। तो यहाँ पर जो घटनाएं हमें देखने के लिए मिल रही है उसमें क्या-क्या है, तो यीशु मसीह का मौत के तुरंत बाद पर्दा ऊपर से नीचे तक फट जाता है और आगे बहुत सी कब्रें जो होती है संतों की वो टूट जाती है, भुईडोल होता है और चट्टानें टकराती है। ऐसी सी वारदातें वहाँ पर हो रही है जो लोगों को देखकर अचंभित कर देती है। वहाँ का सूबेदार भी अचंभित हो जाता है। और उसके बाद यीशु मसीह का जो शव है उसको लेने के लिए एक अरिमतिया का यूसुफ आता है। साथ साथ में जो प्रभु यीशु को मानने वाली स्त्रियां जो है वो भी उसके उस सब चीज़ों को देख रही है पीछे पीछे, अ, बहुत ही शांति से, के मतलब किसी को पता ना चले ऐसे वो लोग वहाँ पर थी। और बाद में जो यीशु मसीह के विरोधी लोग जो है वो क्या कर रहे हैं, उसको यीशु प्रभु के वचन के अनुसार उसने सुन लोगों ने सुना था, उनको ये सारी बातों के ऊपर वो लोग पिलातुस के पास जाकर उस कब्र की रखवाली के लिए कह रहे हैं। सो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हमें देखने के लिए मिल रही है। सबसे पहली घटना जो है पर्दा का ऊपर से नीचे तक फटना, वो क्या दिखाता है, यीशु मसीह ने हमारे लिए जो स्वर्ग में जाने का एक रास्ता को खोल दिया है। मतलब कि इस परमेश्वर के लोग जो है, जो विश्वास करने वाले हैं, वो सीधा परमेश्वर के साथ संपर्क कर सकते हैं। जैसे इब्रानी के अंदर लिखा हुआ है कि वो सीधा हम पर्दे के पीछे वो यीशु मसीह गए और क्या हुआ, उस पर्दे के पीछे के भाग में जाकर यीशु मसीह ने हमारे लिए वो बलिदान को चढ़ाया। तो इब्रानियों में हमको देखने के लिए मिल रहा है नौ वचन में ग्यारह में, जब मसीह आने वाली अच्छी अच्छी वस्तुओं का महायाजक होकर आया तो उसने और भी बड़े सिद्ध तंबू से होकर, जो हाथ से बनाया हुआ नहीं अर्थात सृष्टि का नहीं और बकरों और बछड़ों के लहू के द्वारा नहीं, पर अपने ही लहू के द्वारा एक ही बार पवित्र स्थान में प्रवेश किया और अनंत छुटकारा प्राप्त किया। तो आप सोचोगे कि वो मंदिर में क्यों पर्दा फटा? तो पर्दा फटने का एक ही कारण है कि जो स्वर्ग में उसने किया उसका असर पृथ्वी पर दिखना चाहिए। स्वर्ग में क्या हिलचाल है उसकी असर पृथ्वी पर दिखना है, ताकि पता चले लोगों को कि हाँ, परमेश्वर ने अपना काम कर दिया है। अब देखिए, कई जगहों में हम अपने जीवन में भी आप देखिए, आपके जीवन में जो भी होता है उसमें आपकी आसपास की परिस्थिति में भी असर होने लगता है। आप नया जीवन हो पाए हो तो आपके आसपास फर्क पड़ने लगता है, और आप जब पवित्र आत्मा का बपतिस्मा पाते हो तो भी, भी आपके शरीर पर असर होता है। वैसे ही यहाँ पर जो मंदिर था उसके पर भी असर हो रहा है। परमेश्वर यीशु प्रभु को जो वहाँ पर बुलाया था वो मुर्दों में से जिंदा होके पवित्र स्थान में प्रवेश किया, अपना लहू को बहाकर अनंत छुटकारे को तैयार किया, तब ये चीज़ें वहाँ पर उसको होना आवश्यक था, बराबर। तो वो कब्रें खुल जाती है। उसके बाद भी हम देखते हैं तो धरती कम हो रहा है, चट्टाने चट्टाने हो रहा है, बहुत ही चट्टाने तड़क कर रही है, मतलब बहुत ही आवाज़ हो रहे थे, बहुत भारी भारी चीज़ें हो रही थी, क्योंकि कोलोसी दो का पंद्रह के हिसाब से वहाँ पर यीशु मसीह क्रूस के ऊपर विजय हुआ है। सारी प्रधानता और अधिकारों को क्या कर रहा है, वो खुल्लम खुला तमाशा बनाकर वहाँ पर वहाँ क्रूस के ऊपर से उतार दिया सारी खराबियों को। क्रूस पर जाकर उसने क्या किया, वो नीचे उतारा। नीचे उतारा मतलब सारे उनके अधिकारों को, खराबियों को उसने खींच कर नीचे कर दिया। वो जो सालों से पृथ्वी के ऊपर, अच्छी पृथ्वी में लोगों के अंदर शैतान जो राज्य चला रहा था अपनी आत्माओं के द्वारा, उसको उसने हरा दिया। उसकी असर यहाँ दिखनी ज़रूरी थी, क्योंकि लोगों को पता होना चाहिए कि जो हुआ है वो एक सामान्य बात नहीं हुई है। एक मसीहा का मरना है एक सामान्य चीज़ नहीं है। यीशु मसीह का मरना और आजू बाजू के चोरों का मरना में बहुत बड़ा भिन्नता है। यीशु मसीह के जैसे मौत हुई उसके तुरंत बाद ये सब हो रहा है, बराबर। तो यूहन्ना में भी या कहाँ लूका में लिखा है कि अंधेरा हो गया, यहाँ पर सॉरी यहाँ ही लिखा है दोपहर के तीसरे दोपहर तक अंधेरा भी छाया था पैंतालीस में, बराबर। क्या लिखा है कि अंधेरा छाया गया। तो वो अंधेरा क्या दिखा रहा है, वो भी एक तरह का असर दिखा रहा है कि कितना खराबी जो उस पूरी पृथ्वी के दरमियान जो भी खराबियाँ हुई, जो भी पाप हुआ, उसको प्रभु यीशु ने अपने ऊपर शरीर पर लिया, उसकी सारी असरों को दिखाता है। तो जो हवामान है, आसपास की परिस्थितियाँ है, पृथ्वी का जो भाग है, धरती है, ये सब के ऊपर इसका असर दिखना जरूरी था। जब यीशु मसीह क्रूस पर चढ़े हैं, जीत गए हैं, तो उसकी जीतने का जश्न पता ही चलता है। जैसे है कोई भी राजा जीत के आता है तो क्या होता है, कुछ लोग बहुत ही पड़ा पटाखे फोड़ते हैं और बड़े बड़े जश्न मनाते हैं। वैसे ही पृथ्वी के ऊपर उसकी असर हो रही थी। यीशु मसीह जीत, जीत गया है और जो संत लोग थे, पुराने ज़माने के जो नबी लोग थे परमेश्वर के, उनकी कब्रें भी टूट गई है, बराबर, कब्रें खुल गई है। सीधी भाषा में बोलने जाए तो कब्रें खुल गई, मतलब वो भूचाल भी हुआ होगा उस समय में, वो कब्रें भी टूट जा रही है, कब्रें खुल जा रही है, सोए हुए पवित्र लोगों की लोथें उठी, मतलब उनके जो हड्डियां है वो सब उठे, बराबर। और बाद में वो बाद में दिखने को आए, ऐसा लिखा है तीसरे दिन में यीशु मसीह जब जिंदा हुए उनके साथ, मगर उसकी मौत के बाद की जो पहले दिन जो था उसकी ये सब बातें हम यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ पर दूसरा एक चीज़, अहम चीज़ लिखी हुई है, वो है सूबेदार की गवाही, बराबर। ये गवाही बहुत ही बहुत ही इम्पोर्टेंट थी। एक जो विदेशी लोग जो हैं, जिसको विधर्मी या फिर गैर यहूदी लोगों के लिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि सूबेदार जो था वो गैर यहूदी था, उसने भी दी गवाही दी है। यूहन्ना में ये लिखा हुआ है, उन्नीस का पैंतीस में लिखा हुआ है कि जिसने यह देखा उसने गवाही दी है और उस, उसकी गवाही सच्ची है और वो जानता है कि वह सच कहता है कि तुम भी विश्वास करो। तुम भी मतलब जो लोग बाकी के लोग हैं वो लोग भी विश्वास करना है। तो वहाँ पर वो गवाही इसीलिए लिखी गई है। सभी ज़्यादातर सुसमाचारों में लुका, लुका, मत्ती, यूहन्ना सब में चीज़ लिखी हुई है। थोड़ा लुका में थोड़ा अलग से तेईसवें अध्याय में लिखा हुआ है कि धर्मी व्यक्ति था, ऐसे करके मतलब सबने ऑलमोस्ट एक ही चीज़ लिखा हुआ है कि परमेश्वर का जन, परमेश्वर का पुत्र करके लिखा हुआ है, ताकि हम जैसे लोग भी विश्वास कर पाए, क्योंकि वो देखने वाला कोई एक गैर यहूदी भी था वहाँ पर, उसने ये गवाही दी है, उसकी गवाही सच्ची है कि ये परमेश्वर का पुत्र है, ये परमेश्वर का पुत्र था। जैसे उस समय में उसको समझ में आया, उसने उसके मुंह से शब्द निकल गए। कई कई चीज़ें परमेश्वर बुलवाते हैं ताकि आने वाले समय के लोगों को भी फ़ायदा हो। जैसे पतरस के पास बुलवाया था कि तू मसीह है। जहाँ जहाँ मसीह के विषय में किसी प्रकटीकरण होता है वो परमेश्वर की ओर से होता है। आज के ज़माने में भी वो मसीह का प्रकटीकरण आप में मुझ में होना बहुत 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 ही आवश्यक है। अगर आप नया जन्म पाए हुए इंसान हो और आपको आपके, आपका पहचान नहीं है आपके अंदर कि आप परमेश्वर के पुत्र हैं, तो वो आप मसीह जीवन ठीक से नहीं जी सकते हो, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर स्त्रियों के विषय में भी लिखा है, कई स्त्री वहाँ पर से सेवा करती हुई निकल रही है, जा रही है, बराबर, तो वो दूर से देख रही है। ये एक इनका विश्वास दिखा रहा है। देखो, यीशु मसीह मुर्दों में से जिंदा होने वाले थे, ये उन्होंने बार बार सुना था।
बराबर। यहाँ एक विश्वासी लोगों का भी बात हो रही है, अविश्वासी लोगों का भी भाग है। अब विश्वासी लोग छुप छुप के सब चीज़ें कर रहे हैं और अविश्वासी लोग जाहिर में कर रहे हैं, बराबर। इनको लग रहा है हम लोग जीत गए, बराबर, जो शैतान के साथ वाले हैं, और प्रभु के साथ वाले हैं, इनको लग रहा है हम हार गए हैं, मगर वो लोग जीतने वाले थे। हालेलुया। कई बार ऐसा हमारे जीवन में होता है, बराबर। हम दुनिया के अंदर रहते हैं, हमारे सामने कुछ ऐसी चीज़ें नहीं होती है जो हमारे हक में होती है, सामने दिखता है, मगर जब शुरू होता है हमारे हक में प्रभु का काम, तब हमें पता चलता है अरे रे यहाँ पर तो प्रभु बहुत ही गहरा काम कर रहे थे। जैसे कि जिस जगह पर आप हो वहाँ पर बहुत विरोध हो रहा है, मसीह लोगों को मारा जा रहा है, ब-, जेल में डाला जा रहा है, परेशान किया जा रहा है, ठीक है। आप सोच रहे हो अरे रे अभी मसीहत खतरे में है, हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे, सारी कलीसिया बंद हो रही है, ये है वो है। मगर थोड़े सालों के बाद देखा जाता है तो हम देखे हैं कई जगहों में ऐसे होने के बाद वहाँ सबसे ज़्यादा मसीह होते हैं। हालेलुया। तो ये क्या है, परमेश्वर जब चुपचाप रहते हैं तब इसका मतलब ये नहीं है कि इंसान को जो चाहे वो कर सकते हैं। परमेश्वर चुप रहने का एक समय है, उस समय परमेश्वर अपने लोगों को भी तैयार करता है, उनके हृदयों में उसका विश्वास को भी मजबूत करता है। जैसे उस समय में ये लोग प्रभु यीशु के शव को लटका दिए थे, फिर वहाँ से उतार दिया गया और वहाँ पर जो व्यक्ति छिपा हुआ था बराबर, वो भी बाहर आ रहा है, ठीक है। जो विश्वास कई लोगों का छिपा हुआ रहता है वो भी कोई कोई परिस्थिति ऐसी होती है उसमें बाहर आता है, वो लोग भी विश्वास करने लगते हैं। जैसे मतलब विश्वास तो करते ही, मगर वो अपने विश्वास को ऐसे परिस्थिति में और इस्तेमाल करते हैं। जैसे, अ, जो जो यूसुफ के विषय में यहाँ पर लिखा है, वो क्या करता है, यीशु मसीह की, अ, वो लाश को, यीशु मसीह के शरीर को लेने आता है, उसको अच्छे कपड़े में लपेटता है। हालांकि वो वचन पूरा होना चाहिए था यशायाह तिरपन का नौ में, उसी की वजह से वो धनी व्यक्ति था इसलिए वो लेने आया। मगर वहाँ पर उसके जीवन में क्या हमें प-, पता चल रहा है, वो एक अपने विश्वास को छिपा के रखा था, मगर उस दिन तो जाहिर कर दिया। <laughs> ठीक है, भले कई लोग हमको लगता है नहीं मान रहे, जैसे हमारे घर परिवार में कई औरतें रहती है, पूरा परिवार का अलग दिशा में, दिशा में प्रभु को नहीं मान रही है, अकेली मान रही है, धीरे धीरे, मगर अंदर अंदर वो इसका प्रार्थना जीवन प्रभु के साथ वो चालू रहता है, भले दिखता नहीं है, हाँ, मगर वो बोए हुए दाने के अनुसार होता है, वो एक समय में जरूर काम करता है। तो जाहिर में पिलात के पास जाकर वो बोल रहा है, लाओ मुझे प्रभु यीशु का शव दो। यीशु मसीह के साथ कोई बात भी नहीं कर सकता है, अगर करता तो उसको वहाँ से सभा स्थान में से निकाल दिया जाता था। यहूदी का ऐसा फरमान था और ये इतना रिस्क लेकर वहाँ पर यीशु मसीह की लाश को लेने जा रहा है, बराबर। तो कई बार परमेश्वर ये सब हाल-, हालत होते पर होने देते हैं ताकि लोग जो विश्वास में, कई बार हमें लगता है परिस्थिति खराब है तो हम कैसे विश्वास कर पाएंगे, मगर ऐसे समय में ही सही, सही विश्वास दिखता है। तो वो अपनी प्रभु यीशु की वहाँ से शरीर लेके जाता है और उसके पीछे पीछे वहाँ पर जो मरियम और मगदलीनी मरियम और कई दूसरी स्त्रियाँ भी है, उसके विषय में भी हमें दिख रहा है। देखिए वो लोग भी कैसे क्या कर रही है, दूर से देख रही है, ऐसा लिखा है ना। वो स्त्रियाँ जो गलील से यीशु की सेवा कर रही, करती हुई उसके साथ आई थी, दूर से देख रही थी, बराबर। और वो देख रही थी, क्या दिखा रहा है, दूर से देख रही थी, क्योंकि वो अपने प्रभु को छोड़ना नहीं चाहती थी, अपने प्रभु का कोई भी भाग को वो छोड़ना नहीं चाहती थी। उसको पता था उनको भी कि यीशु मसीह ने बोला था वैसे वो मर रहा है, मगर वो लोग स्त्रियाँ लोग ज़्यादा ही इमोशनल होती है, फिर भी वो लोग ये सारी चीज़ें देख हिम्मत करके देख रही है कि यीशु मसीह के शव को उतार गया दिया जा रहा है, कोई इंसान लेके वहाँ से जा रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो रही है यहाँ पर। और एक अच्छी बात भी हो रही है वहाँ पर, पिलात क्या कर रहा है, इसको परवानगी दे रहा है, मतलब उसको परमिशन दे रहा है ले जाने के लिए, ठीक है, आज्ञा दे दी, ऐसे करके वहाँ पर लिखा हुआ है। तो हम देख रहे हैं यहाँ पर कितना मतलब परमेश्वर का ऐसा लग रहा है परमेश्वर यीशु मसीह को मरने दिया, ऐसी हालत, गंभीर हालत है उस समय में। अब देखिए उस समय में हम अगर कल्पना करेंगे तो कितना डर वाला और भय का वातावरण था, बराबर। हालांकि लोग भी कंफ्यूज है, इतने का धरती कम हुआ, ये हुआ, वो हुआ, साथ साथ में विश्वासी लोगों को भी पता नहीं चल रहा है क्या करना चाहिए, बराबर। आप थोड़ा सोच के देखिए, ऐसे समय में भी परमेश्वर अपना काम कर रहा है और बाद में वो कब्र में उसको रखा जाता है, वो हमको पता है। उसके बाद जो पिलातुस के पास अभी जैसे हमने पहले भी देखा कि दो तरह के लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं, विश्वासी लोग भी एक्टिव है, वो किस में एक्टिव है, यीशु मसीह का शव को संभालने में, उसके पीछे पीछे जाने में। और इस तरफ में दूसरे जो लोग हैं वो यीशु वो भी यीशु मसीह के शव के पीछे पड़े, वो भी यीशु मसीह की बॉडी के पीछे पड़े। क्या बॉडी के पीछे पड़े हैं? क्योंकि उन्हें डर है कि इनके चेले लोग आकर चोरी चोरी कर लेंगे बॉडी को, बराबर। तो वो लोगों को भी डर लग रहा है। क्या डर लग रहा है कि आके फिर फिर से ये लोग हंगामा करेंगे, क्योंकि उनको लग रहा था कि यीशु मसीह झूठ मूठ में ये सब चीज़ करता था, लोगों को भरमाता था, ठीक है। तो उनके हिसाब से वो लोग अभी वो लोग भी क्या करें, पिलातुस के पास जाकर वो लोग भी पिलातुस के पास परमिशन लेना चाहते हैं। एक इंसान प्रभु के बॉडी की परमिशन ले रहा है, दूसरा इंसान प्रभु की जो कब्र है जहाँ पर प्रभु को रखा जा रहा है उस कब्र को रखे वाली करने के लिए एक जो ग्रुप है वो क्या कर रहा है, उसका परवानगी परमिशन लेने के लिए पिलातुस के पास जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो अविश्वासी वो आखिर तक अविश्वासी रहते, उन्होंने भी तो पर्दा फटा हुआ देखा था, उन्होंने भी तो क्या देखा था, यीशु मसीह के आसपास धरती कम होते हुए देखे, उन्होंने भी कब्र को टूटते हुए देखा है, बहुत सारे संतों के गढ़ हाड़ को हड्डियों को ऊपर उठते हुए देखा, सब उन्होंने देखा, बराबर। इतने में तो समझ जाना चाहिए कि परमेश्वर का पुत्र है, फिर भी वो लोग का हृदय इतना कठिन था कि वो लोग क्या कर रहे हैं, यीशु मसीह के शव की भी रखेवाली करने के लिए कह रहे हैं कि वहाँ पर क्या करो, हमें पहरुए दो और हमें थोड़ा ऐसा कुछ करो, ऐसे करके वो भी विधर्मी व्यक्ति से कह रहे हैं, जो एक पिलातुस है उससे बात कर रहे हैं कि आप हमें उसका भी प्रोटेक्शन दो, बराबर। जो अविश्वासी वो आखिर तक अविश्वासी रहता है, ज़्यादातर लोग ऐसा अपना मन इतना कठिन कर देते हैं। हालांकि उनको भी पश्चाताप करने का मौका प्रभु देते थे, जब प्रभु यीशु का उस समय में वो बातचीत करते थे उनके साथ, यूहन्ना पाँच छः सात आठ, उसमें अब देखिए तो यीशु मसीह उसको कह रहे हैं, मैं ये सब की चीज़ें कह रहा हूँ, मुझे पर विश्वास मत करो, मेरे किए हुए काम पर तो विश्वास करो।
उनको पश्चाताप का पूरे पूरा मौका मिला था, मगर वो लोग मौका नहीं ले पाए। यीशु मसीह की मौत तक यीशु मसीह को तक पहुंचा दिया और यीशु मसीह की मौत के बाद भी वो लोग वही काम कर रहे हैं, उनको थोड़ा भी पश्चाताप नहीं था। तो हमें कई लोग बदलते नहीं, कई लोग बहुत विरोध करते हैं, कई लोग बहुत परेशान करते हैं। तो और ख़ास करके मेन विश्वास विश्वास की बातों का वो लोग विश्वास करेंगे। जैसे कि यहाँ पर मुर्दों में से जी उठने के विषय में प्रभु ने बोला था, उसका वो लोग विरोध करें। आजकल भी आप देखिए यीशु मसीह के मुर्दों में से जिंदा होने के विरोध में कई लोग मैगजीन लिखते हैं, कई लोग वीडियोस बनाते हैं, कई लोग झूठा बातें हैं ऐसा करके कहते हैं, बराबर। तो मत्ती ने भी यहाँ आगे आप पढ़ोगे तो लिखा हुआ है उसके बाद कि आज तक ये बातें इनमें प्रचलित है कि यीशु मसीह का मुर्दा जिंदा नहीं हुआ था, वो लोग ऐसे चोरी कर गए, ऐसे करके कई वो लोग झूठी बातें बनाते। तो लोग क्या करते, सत्य को छिपाने का बहुत ही प्रयत्न करते, बराबर। मगर आज तक कोई भी साइंटिस्ट फाइंड नहीं, ढूंढ नहीं पाया है यीशु मसीह की बॉडी को, क्योंकि यीशु मसीह का बॉडी रूपांतर होकर परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठा हुआ है। हालेलुया, धन्यवाद प्रभु का, क्योंकि ये सारी चीज़ें हमें सीखने के लिए मिल रही है इन दिनों में। ये सब जो भी प्रभु यीशु का मौत के बाद की वारदात है, इस वारदातों से, इन सब चीज़ों से, एक एक हुई हुई घटनाओं से हमें यही चीज़ समझ में आ रहा है कि आखिर तक हमें विश्वास को थामे रहना है। कोई भी हालत हो, कोई भी परिस्थिति हो, शायद पूरा खाली जगह दिख रहा है, फिर भी हमें क्या करना है, परमेश्वर का विश्वास पे अटल रहना है। भले कुछ दिख नहीं रहा है, भले हालत अंधकार अंधकार जैसी है, यीशु मसीह भी दिख नहीं रहा है, ऐसा लगेगा कोई बात, मगर हमें अपने विश्वास को थामे रहना है। मगदलीनी मरियम जैसे, यूसुफ अरिमतियाह यूसुफ के जैसे, ठीक है। तो प्रभु तो अपना काम करता ही है। उस समय में प्रभु ने यीशु मसीह का मौत के बाद भी धरती कम किया, भूचाल हुआ, ये सब चीज़ें परमेश्वर ने अपना सामर्थ्य को दिखाया ही। तो हमें ये सब चीज़ों को देखते देखते हमें क्या करना है, अपने आप को हिम्मत देना है, मजबूत करना है। प्रभु इस दिनों में इसी खाली समय का जैसे लग रहा है लॉकडाउन है, कुछ कर नहीं पा रहे हैं, प्रभु यीशु कुछ क्या हमें करवाने के लिए जो सेवकाई है वो भी नहीं हो पा रही, ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा है, ऐसे करके हम नहीं रहना है। मगर ये थोड़ा छोटा सा जो विश्वासी का झुंड था उसके जैसे हम क्या करना है, लगातार उसके पीछे पीछे हो लेना है। वो जैसे हमारे पास करवाना चाहता है करते रहना है, करते रहना है। खाली पीरियड के बीच में भी हमें प्रभु की बातों की ओर अपना मन लगाते रहना। आइए हम प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर पिता, हमारे भाइयों बहनों और सभी को मदद कीजिए इन सब बातों में। ऐसे खाली समय में भी प्रभु, ऐसे जो डर का माहौल के बीच में भी, मौत जैसे समय के बीच में भी प्रभु हमें उस ज़माने के विश्वासियों के जैसे मजबूत और स्थिर रहने के लिए मदद कीजिए।
हम हमेशा आपकी बातों को जो पूरी होने वाली उसकी ओर हमारा नज़र ताकते रहने के लिए, हमारे शरीरों का उद्धार होने के लिए, हमारे शरीरों का रूपांतर होने तक हम विश्वास योग्य रह पाए, ऐसा होने दीजिए। सारी बातों को हम आपके हाथ में सौंप देते हैं। पवित्र पिता, आप मदद कीजिए सभी को, पवित्र आत्मा सबके अंदर बातचीत कीजिए और प्रभु यीशु आपका अधिकार को हमारे ऊपर आप जताते रहिए। पर प्रधानता अधिकार को आप हटा चुके हो, उसको हमें याद दिलाते रहिए और हमारा जीवन में आपका कार्य होते रहे। यीशु प्रभु के नाम से आमीन।